अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे साथियों, शुरू करते हैं आज का दसवां प्रैक्टिकल Microsoft Word में। और आज का प्रैक्टिकल जो हमारा रहेगा वो रहेगा लोगो। लोगो पहले आप इंग्लिश में देखिए, यहाँ पे डिफिनीशन मैंने लिखा है किस लिए होता है। ये होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी को रिप्रेजेंट करने के लिए। मतलब हर किसी कंपनी का एक डिफरेंट यूनिक लोगो होता है। तो हम लोगो यूजुअली बनाते हैं coreldraw में, लेकिन मैं आपको सिखाऊंगा कि Microsoft Word में कैसे हम बनाएंगे इजी वे में। सबसे पहले हम जाएंगे यहाँ पे इंसर्ट में, फिर यहाँ पे शेप्स, दो तरह के लोगो मैं आपको सिखाऊंगा यहाँ पे बनाने के लिए। तो यहाँ पे आप देखिए शेप्स चूज़ कीजिए, हम सिलेक्ट करने वाले हैं ये वाला डाउन रिबन, क्लियर। यहाँ पे देखिए, फिर राइट क्लिक एड टेक्स्ट, पहले इसको हम मॉडिफाई करेंगे फॉर्मेट पे, ठीक। फिर यहाँ पे हम आएंगे शेप फिल पे, चाहे कलर देना चाहो या कुछ और, या ग्रेडियंट या पिक्चर, जो भी आपको पसंद है वो आप दे सकते हो यहाँ पे, ठीक है। से फॉर एग्जांपल दिस वन। तो फिर हम इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करने वाले हैं आउटलाइन को, वेट। फिर यहाँ पे हम लिखेंगे upgrade your skills, control plus A control plus B, बड़ा करते जाइए, क्योंकि जो मैं बनाने वाला हूँ यहाँ पे, ये मैं बनाने वाला हूँ लोगो इंस्टीट्यूट का। तो मैं क्या करूँगा, इसी को कॉपी करूँगा, control plus C control plus V, फिर यहाँ पे इसको हम नीचे लाएंगे, क्लियर। यहाँ पे हम चेंज करेंगे N I T E T, control A control B, क्योंकि इसमें स्पेस है, बड़ा हम कर सकते हैं। फिर राइट क्लिक लॉन्ग, ठीक है। अभी हम लाएंगे इस पे शेप यहाँ पे इसके साथ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर्मेट टेक्स्ट रैप स्क्वायर, इसको भी करेंगे ताकि फिर ये मूव हो जाए आराम से स्क्वायर। अभी हम जाएंगे यहाँ पे इंसर्ट पे, फिर यहाँ पे हम आएंगे क्लिप आर्ट पे, यहाँ पे हम सर्च करेंगे सिंपली कंप्यूटर, फिर गो। क्योंकि मेरा जो ये इंस्टीट्यूट है ये को एजुकेशन का, तो मैं इस पर दोनों ये इमेज रखने वाला हूँ। टेक्स्ट रैप स्क्वायर, फिर यहाँ पे आ जाइए, थोड़ा सा हल्का सा छोटा कीजिए, इस पे रखते हैं इसको, इस सेकेंड्स पे।
क्लियर। और एक लाएंगे यहाँ पे हम, कोई लड़का सर्च करेंगे जो सिस्टम पे होगा। यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक कीजिए पिक्चर पे, टेक्स्ट रैप स्क्वायर, फिर इसको एडजस्ट करेंगे हम अकॉर्डिंगली, तो रखेंगे यहाँ पे। अभी देखिए logo हमारे पास कैसे बन जाएगा। अभी ये वर्ड फाइल है, हमें इसको इमेज बनाना है। इमेज बनाने के लिए हमने क्या करना है, इसको सबसे पहले हम करेंगे इनको ग्रुपिंग। क्लिक कीजिए इस पर, फिर कंट्रोल प्रेस कीजिए, जो जो यहाँ पे है हमने जो ड्रॉ किया है, क्लिक, राइट क्लिक, ग्रुप और ग्रुप, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या करना हमने, सिंपली सिलेक्ट कीजिए बाहर से, यहाँ पे राइट क्लिक कॉपी, फिर यहाँ पे आइए आप स्टार्ट मेनू पे, यहाँ पे आ जाइए पेंट में, यहाँ पे कंट्रोल प्लस वी, क्लियर। फिर हमने क्या करना है, इसको क्रॉप करना है इसको, ठीक। इसको हम करेंगे फाइल सेव एज, सेव करेंगे इसको, फिर हम इसको यूज़ करें। लेकिन हमने क्या करना है, फाइल टाइप सेव एज, यहाँ पे ध्यान रखिए जेपीईजी बेस्ट रहता है। फिर यहाँ पे हम रखेंगे डेस्कटॉप पे, अभी हम देंगे इसका नाम, सिर्फ फॉर एग्जांपल logo हम रखने वाले हैं इसका नाम, सेव। अभी देखिए हम कैसे हम इस, इसको फिर इस्तेमाल करेंगे। जैसे मेरे पास ये है, इसको हम डिलीट करने वाले हैं, या कोई भी प्रैक्टिकल है पिछला वाला। अभी देखिए यहाँ पे डोंट सेव, मुझे ये सेव नहीं करना है, नो। अभी देखिए मैं कोई पुराना प्रैक्टिकल करने वाला हूँ, यहाँ पे ओपन स्टडी मटेरियल में देखते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। अब मुझे ये logo डालना है किसी भी प्रैक्टिकल पे, से फॉर एग्जांपल प्रैक्टिकल नंबर एट को हम ओपन करने वाले हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे चाहिए इस पे logo इंस्टीट्यूट का, जो मैंने ये प्रैक्टिकल एट बनाया इसके आगे, तो मैं करने वाला हूँ इसको मिनिमाइज। फिर यहाँ पे हम सर्च करेंगे जहाँ पे हमने रखा है एल टाइप करेंगे यहाँ पर सिंपली राइट क्लिक कॉपी। अभी देखिए कैसे हम सेट करेंगे इस logo को। फिर इसे फॉर्मेटिंग करनी है हमने, कंट्रोल प्लस वी आ गया ये बड़ा, कोई मसला नहीं। फॉर्मेट छोटा करेंगे, टेक्स्ट रैप स्क्वायर, इसका साइज छोटा करेंगे, कॉर्नर से पकड़ते जाइए ड्रैग एंड ड्रॉप करके, क्लियर। तो अभी अगर आपको इतना बड़ा चाहिए, फिर यहाँ पे हम जाएंगे शेप्स में, फिर इसको हम फॉर्मेट करेंगे इस पे, तो ये बन गया हमारा logo. अगर बाहर से कुछ चाहिए, इसका इफेक्ट, पिक्चर बॉर्डर कलर कुछ भी चाहिए तो आप दे सकते हो सिंपली इसमें, ठीक है। कहीं और चाहिए, कोई और भी चाहिए दूसरी साइड से, मतलब राइट साइड से भी दो logo चाहिए तो control plus C simply, control plus V, फिर इसको मूव कीजिए आप। यह है एक तरीका logo बनाने का। दूसरा तरीका अगर मैं दिखाऊं आपको तो वो देखिए आप वो कैसे बनाएंगे हम। सिंपली हम यहाँ पे नया फाइल ओपन करने वाले हैं, कंट्रोल प्लस एन। तो हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे इंसर्ट शेप्स।
ठीक। अभी हम पहले लेंगे यहाँ पे स्टार, कौन सा लेंगे हम, ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर और थर्टी टू स्टार। हम लेंगे यहाँ पे थर्टी टू स्टार। अभी देखिए आप, फिर हम इसको कैसे बनाएंगे डिफरेंट लोगो। अगर वो आपको पसंद नहीं आए तो हम दूसरा भी बनाने वाले हैं, आप पे डिपेंड है कि कैसे क्या बनाना है आपको, मतलब शेप से भी बना सकते हैं। फिर यहाँ पे फॉर्मेट कोई सा चूज़ कीजिए, शेप आउटलाइन, यहीं से हम बॉर्डर इसका थोड़ा मोटा रखेंगे। आप देखिए क्या करना है, फिर से जाएंगे हम यहाँ पे इंसर्ट शेप्स, तो यहाँ पे हम देने वाले हैं अंडर से, अंदर से ये वाला डोनट। फिर यहाँ पे देखिए आप, ठीक है, इसको स्ट्रेच करते जाइए इसके साथ। फिर यहाँ पे हमने लिखना है टेक्स्ट। टेक्स्ट लिखने के लिए हमने क्या करना है, सिंपली हमने आना है, पहले इसको थोड़ा सा फॉर्मेट करेंगे यहाँ पे शेप फिल, क्लियर। अब हमने इस पे टेक्स्ट डालना है, इस पे लिखने के लिए हमने क्या करना है, सिंपली हम जाएंगे यहाँ पे इंसर्ट पे, फिर हम जाएंगे यहाँ पे वर्ड आर्ट पे। वर्ड आर्ट कोई एक चूज कीजिए, फिर मैं बताता हूँ क्या करना है हमने। से फॉर एग्जाम्पल मुझे लिखना है यहाँ पे national, N A T I O N A L, national institute of technical education trust, ठीक है, इसको सिलेक्ट करेंगे हम यहाँ पे। फिर यहाँ से हमने क्या करना है, अभी देखिए पहले हमने इस पे चेंज करके लाई है, हाँ, लेकिन हम क्या करेंगे, पहले इस फाइल को सेव करेंगे, फाइल सेव है ताकि मुझे वर्ड आर्ट और फॉर्मेट चाहिए इसके। तो हमने क्या करना है यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप यहाँ से आप कीजिए सिंपली 97 टू 23, ठीक है। फिर हम रख रहे हैं डेस्कटॉप पे, इसका नाम हम देंगे सेव फॉर एग्जांपल कुछ भी लिखेंगे रीड सेव। अब देखिए मेरे पास वर्ड आर्ट के और भी फॉन्ट आएंगे अभी, ठीक है, कंटिन्यू। हमने इस पे क्लिक किया यहाँ पे, control A, format, text wrap square. अब इसको मूव करेंगे नीचे पहले, जैसे हमारे पास ये है ये, ठीक है, हम गए थे वर्ड आर्ट पे, हमारे पास ये आ गया वर्ड आर्ट। अभी देखिए कोई भी शक्ल हम चेंज करेंगे इसकी, ठीक है। यहाँ पे हमने ये वाला चाहिए, control plus A, control plus X, text हमारा कट गया, इसको हटाएंगे अब, इसकी हमें नीड नहीं है। तो हम जाएंगे सिंपली यहाँ पे, सॉरी कोई कार्ड पे गए, वर्ड आर्ट। अब हमने ये वाला चूज करना है, तो हम लिखेंगे यहाँ पे कंट्रोल प्लस वी, जो हमने टेक्स्ट रखा था, साइज थोड़ा सा कम करेंगे, एक ही लाइन में इसको लाना है पहले 16, ठीक है, या 14, ओके। अभी देखिए क्या करना है इसको, फिर यहां से इसका करना है चेंज शेप।
हमने ये चाहिए सर्कल टाइप। अभी क्या करेंगे हम इस पर, पहले हम इस पे करेंगे फॉर्मेट, स्क्वायर है ही ऑलरेडी स्क्वायर। अभी हम इसको मूव करने वाले हैं, पहले नीचे खींचते जाओ। अब इसको इस पे, जो ये हमारा टेक्स्ट है इसको उस शेप पे हम एडजस्ट करेंगे। देखिए सिंपली हम क्या करने वाले हैं, इसको हम मूव करेंगे यहाँ पे, कोई मसला नहीं, छोटा करेंगे आराम से, इस पे एडजस्ट करेंगे टेक्स्ट को। अभी देखिए यहाँ से आप मूव करते जाओ, जैसे ये है मेरा क्लियर। चाहे तो इसको थोड़ा सा हम अंदर खींचेंगे यहाँ से, ताकि ये आसानी के साथ इसके साथ हो जाए फिर, ठीक है। अंदर से अगर कुछ और लिखना है, जैसे मैंने लिखा है National Institute of Technical Education Trust, चाहे आप अंदर से इसमें इमेज डालो, कुछ भी डालो यहाँ पे बीच में, तो सिंपली क्या करना है यहाँ पे पहले ऐड टेक्स्ट, ठीक है। यहाँ पे अभी हमारा ये आ गया यहाँ पे, या हम करेंगे कुछ और लिखेंगे, जैसे अभी और कुछ टेक्स्ट लिखना है हमने, तो इंसर्ट पे जाएंगे हम, सिंपली वर्ड आर्ट में जाएंगे, फिर से जाएंगे इसी पे, तो हम लिखेंगे फिर से वही upgrade your skills here, control A, चाहे सिलेक्ट करो ना करो, ये है ही ऑलरेडी वर्ड आर्ट में, ट्वेंटी साइज, ओके। इसको भी हम करने वाले हैं पहले स्क्वायर, सबसे पहले टेक्स्ट रैप स्क्वायर, ठीक है। फिर यहाँ पे चेंज आउटलाइन, फिर से देंगे हम ये वाला सर्कल टाइप, ठीक है, ठीक। अभी देखिए आप साइज भी हम कम करेंगे फिर बाद में, पहले इसको हम करेंगे यहाँ पे एडजस्ट। अभी देखिए इसको लाएंगे बीच में, उठाते जाओ, सॉरी कंट्रोल जेड, जब भी गलत होगा तो कंट्रोल जेड किया करो। अभी देखिए यहाँ पे जैसे ये हमारा टेक्स्ट है, अगर इसका कलर चेंज करना है, कुछ भी करना है, जो आपको करना होगा वो करते जाइए आप। देखिए स्ट्रेच, ठीक है। अगर इसका कलर भी चेंज करना है, कुछ आपको चाहिए, येलो पे निकलेगा हमारा ये वाला, ठीक है। इसका भी करना होगा तो कोई मसला नहीं, फिल कलर पे होगा इसका चेंज। अगर फिर से अब हमने क्या करना है, सिंपली इसको क्लिक, सबको क्लिक और क्लिक, राइट क्लिक, फिर करेंगे हम ग्रुपिंग और ग्रुप। फिर हमने सिंपली क्या करना है, इसको कॉपी, अब आएंगे हम पेंट पे, फिर से जैसे पहले किया था पेंट, कंट्रोल प्लस वी, ठीक। अब क्रॉप कीजिए, ओके, सेलेक्ट करेंगे सबसे पहले इसको।
यहाँ से फिर क्रॉप। अब सेव करेंगे हम फाइल सेव एज, नाम कुछ भी दे दो लेकिन पीएनजी नहीं, हमें चाहिए जेपीजी। अब हम इस बार रखेंगे इसका नाम अनटाइटल्ड ही, सेव ओके। अभी देखिए अभी हम लाने हैं इस, लाने वाले हैं इसको किसी और प्रैक्टिकल पे इसको हम पेस्ट करेंगे। जैसे ये हमारे पास नहीं है, अब हमें दूसरा चाहिए जो हमने अभी बनाया अनटाइटल्ड वाला। तो मिनिमाइज कीजिए सिंपली, फिर यहाँ से इसको कीजिए क्लिक, इस पर राइट क्लिक कॉपी, फिर नीचे आइए, जहाँ पे रखना है चाहे नीचे रखना है कहीं पे भी, कंट्रोल प्लस वी, फिर यहाँ पे simply click, format, text wrap, square, और इसको छोटा करते जाइए जितना आपको चाहिए, ठीक है, जिस डिज़ाइन का आपको चाहिए, जहाँ पे रखना है आपने आप रख सकते हो सिंपली। अभी देखिए ऊपर चाहिए, यहाँ पे चाहिए, अगर हमने ऊपर चाहिए तो कोई मसला नहीं। आ गया, एडजस्टमेंट करेंगे, डिज़ाइन देना है, यहाँ से बाहर से देना है, कोई भी दे सकते हैं आप लोग, ठीक है। जैसे ये वाला देंगे हम, ये रहा हमारा लोगो। तो उम्मीद है आप दोस्तों को इंशाल्लाह आज का प्रैक्टिकल भी अच्छा लगे। अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपने कमेंट से आगाह कीजिए। आपका शुक्रिया, बाकी वस्सलाम।